राश्ट्रिय कुनो अभ्यारन के बड़े बाड़े में पिछली दिनों मादा चीता तिब्लिस छोड़ी गई थी तिब्लिस ने पहली बार शिकार किया है तिब्लिस ने वन जीव चीतल का शिकार किया है तिब्लिस के सिकार करने पर कुनो वन मंडल के अधिकारियों ने खुस इसके बाद रविवार को तिबलिस ने एक चीतल का शिकार किया अब तिबलिस नेचुरल तरीके से दूसरे जीवों का शिकार कर सके की दूसरे चीते भी शिकार करके अपना पेट खुद भर रहे हैं चीता टांसपोर्ट के अधिकारी इसे देख कर खुशी जाहिर कर रहे हैं चीता टाक्स फोर्ट के अधिकारियों की कहने पर कुनो वनमंडल के अधिकारियों ने पिछले 27 नवंबर को मादा चीता तिबलिस और एक अन चीता को बड़े बाड़े में रिलीस किया था इसके बाद से यह लगातार वन जीवों का सिकार करने की कोशिश करती रही लेकिन तिबलिस को कोई काम्याबी नहीं मिल रही थी राश्टी कुनो अभ्यारन के DFO प्रकास वर्मा ने कहा कि मादा चीता ने नेचुरल रूप से शिकार किया है यह वाकई में खुसी की बात है हमें लग रहा था कि बड़ी घास होने की वज़े से सिकार नहीं कर पा रही थी हमने सनिवार को चीतों के बड़े बाड़े में 13 और चीतल छोड़ दिये जिसके बाद तिबलिस ने 24 घंटे के भी तर चीतल का पहला शिकार किया है यह खुसी की बात है कि वह नेचुरल रूप से शिकार कर रही है बड़ी अच्छी बात है कि हमें पिछले जब से टिबलिसी को चोड़ा था 28 से तो उसने प्राकरतिक रूप से किया नहीं था लेकिन वहाँ पर चुकी घंट भी थोड़ी उची है थोड़ा सा घंट भी है पेच तो लग रहा था में कि थोड़ा सा हो सकता है चीतल यो तल उसको देखने नहीं आ रहे हो पर कल और चीतल और उस बाड़े में छोड़े गए और आज सुबर जो मानिटिंग टीम गई थे नहीं देखागी उसने टिबलिसी ने भी सिकार कर लिया है